कुछ ही दिनों में भारतीय क्रिकेट में एक नया युग का आगाज हो जाएगा। टीम इंडिया के व्हाइट बॉल के कप्तान Rohit शर्मा के नेतृत्व में भारत वेस्टइंडीज के खिलाफ घरेलू श्रृंखला में जीत हासिल करने के इरादे से ग्राउंड पर उतरेगा। साउथ अफ्रीका के एक खराब दौरे के बाद अब भारतीय क्रिकेट में राहुल Rohit का इरा शुरू होने को है, जहां छह फरवरी से टीम इंडिया तीन मैचों की एक दिवसीय सीरीज में कैरिबियाई टीम से दो दो हाथ करते हुए नजर आएगी। इस घरेलू सीरीज के लिए टीम इंडिया का ऐलान भी कर दिया गया है, जिसके बाद चोट से उबरने के बाद Rohit शर्मा ने एक दिवसीय और टी ट्वेंटी की बागडोर अपने हाथ में ले लेंगे। हालांकि घरेलू सरजमी पर मुकाबले होने के कारण भारतीय टीम वेस्टइंडीज के मुकाबले काफी ज्यादा मजबूत दिखती है, लेकिन अपने ओपोनेंट को कमतर आंकने की भूल Rohit और भारतीय टीम बिल्कुल नहीं करना चाहेगी, क्योंकि इसी साल के अंत में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप और अगले साल पचास ओवर का वर्ल्ड कप होना है। ऐसे में अभी से जितने भी मुकाबले होंगे वो सभी वर्ल्ड कप की तैयारियों को ध्यान में रखकर ही कप्तान Rohit शर्मा खिलाड़ियों को आजमाना चाहेंगे और इसकी शुरुआत वेस्टइंडीज सीरीज से करनी होगी। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करते हैं आखिर पहले एक दिवसीय मुकाबले में Rohit की प्लेइंग इलेवन में कौन से खिलाड़ी खेलते नजर आ सकते हैं और किन्हें करना पड़ सकता है अपने मौके का इंतजार। दोस्तों, साउथ अफ्रीका में बुरी तरीके से हारने के बाद सिलेक्टरों ने वेस्टइंडीज के खिलाफ होने वाले वनडे और टी ट्वेंटी सीरीज में काफी बड़े बदलाव कर दिए हैं। साउथ अफ्रीका वाली टीम में से भुवनेश्वर कुमार और आर अश्विन की टीम से छुट्टी कर दी गई है। वहीं वेंकटेश अय्यर को भी सिर्फ दो मुकाबलों के बाद ही टीम से ड्रॉप कर दिया गया, जिसके बाद टीम की स्पिन यूनिट को मजबूत करने के लिए एक बार फिर से सिलेक्टर्स ने चाइनामैन गेंदबाज कुलदीप यादव की तरफ रुख किया है। इसके अलावा युवा लेग स्पिनर रवि बिश्नोई को भी पहली बार भारतीय टीम में शामिल किया गया है, जबकि ऑलराउंडर दीपक हुड्डा भी पहली बार टीम इंडिया में चुन लिए गए हैं। हालांकि टीम के उप कप्तान के एल राहुल भी टीम में शामिल है, लेकिन वो पहले मैच में उपलब्ध नहीं रहेंगे। ऐसे में मिडिल ऑर्डर में श्रेयस अय्यर और सूर्य कुमार यादव दोनों को खेलने का मौका मिल सकता है। इसके अलावा बुमराह, शमी की गैर मौजूदगी में दीपक चहर और मोहम्मद सिराज जैसे युवा गेंदबाजों पर भी काफी ज्यादा दारोमदार रहेगा। वहीं अभी देखना दिलचस्प होगा कि क्या टीम इंडिया वापस से कुलचा की जोड़ी को ग्राउंड पर उतारते हैं या नहीं। ऐसे में पहले एक दिवसीय मुकाबले में किन खिलाड़ियों को टीम में जगह मिल सकती है, आइए एक नजर उन पर डालते हैं। चूंकि Rohit शर्मा इसीलिए वापसी कर रहे हैं, ऐसे में अब ओपनिंग में शिखर धवन के साथ भारतीय कप्तान पारी की शुरुआत करते हुए नजर आएंगे। Rohit और शिखर के अनुभवी कंधों पर टीम को मजबूत शुरुआत दिलाने की जिम्मेदारी होगी। आपको बता दें कि इन दोनों ही बल्लेबाजों ने भारतीय टीम के लिए कई बार ठोस शुरुआत दिलाई है और एक बार फिर से टीम इंडिया के फैंस को इन दिनों धुरंधरों से वैसे ही उम्मीद होगी। वहीं तीन नंबर पर पूर्व भारतीय कप्तान और भारत के सबसे बड़े बल्लेबाज विराट कोहली खेलते हुए नजर आएंगे। पिछले कई सालों से विराट लिमिटेड ओवर्स में टीम की बल्लेबाजी को एक स्तंभ के रूप में बांधे रखने का काम बखूबी करते आए हैं और वेस्टइंडीज के खिलाफ भी कोहली अपने काम को जारी रखना चाहेंगे। इसके बाद नंबर चार की जिम्मेदारी फिर से विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत के कंधों पर होगी। बेशक बाएं हाथ के इस धुआंधार बल्लेबाज ने साउथ अफ्रीका के खिलाफ एक मुकाबले में खराब शॉट मारकर अपना विकेट गंवा दिया था, लेकिन इस नंबर पर उन्होंने कुछ शानदार पारियां भी खेली हैं, जिससे टीम मैनेजमेंट का भरोसा अभी भी उन पर कायम रह सकता है। चूंकि केएल राहुल पहले मुकाबले में नहीं होंगे, ऐसे में नंबर पांच पर उनकी जगह सूर्य कुमार यादव या श्रेयस अय्यर में से किसी एक खिलाड़ी को खेलने का मौका मिल सकता है। हालांकि अभी इस रेस में सूर्या आगे दिखाई पड़ते हैं, क्योंकि उन्होंने साउथ अफ्रीका के खिलाफ तीसरे वनडे मैच में एक रन बनाने का इंटेंट दिखाया था, जबकि अय्यर को तीन मौके मिले, लेकिन कभी भी वो अपने प्रदर्शन से प्रभावित नहीं कर सके। ऐसे में पहले वनडे मैच की प्लेइंग इलेवन में श्रेयस अय्यर का पत्ता कट सकता है। दोस्तों, इसके बाद ऑलराउंडर्स में कप्तान Rohit शर्मा, छह पर दीपक हुड्डा और सात पर वाशिंगटन सुंदर को टीम में शामिल कर सकते हैं। दोनों ही खिलाड़ी बल्ले के साथ साथ अपनी ऑफ स्पिन गेंदबाजी से भी पांचवें गेंदबाज की भूमिका बखूबी अदा कर सकते हैं और दोनों के अंदर लंबी ईंटें लगाकर मैच को खत्म करने की काबिलियत भी मौजूद है। वहीं तेज गेंदबाजों की टीम में दीपक चहर और मोहम्मद सिराज को पहले मैच की प्लेइंग इलेवन में शामिल किया जा सकता है। दोनों ही खिलाड़ियों ने अपने पिछले प्रदर्शन से सभी को प्रभावित किया था, जहां दीपक ने ओडीआई में तो वहीं सिराज ने टेस्ट मैचों में शानदार गेंदबाजी करके सभी का दिल जीता था। ऐसे में इन दोनों ही गेंदबाजों से वेस्टइंडीज के खिलाफ भी वैसे ही प्रदर्शन की उम्मीद होगी। इसके अलावा वेस्टइंडीज सीरीज में कुलचा की जोड़ी दोबारा वापस आ सकती है। पहले मुकाबले में भारतीय कप्तान Rohit शर्मा, कुलदीप यादव और युजवेंद्र चहल को एक साथ टीम में शामिल कर सकते हैं, चूंकि एक समय पर यह जोड़ी भारत को कई मुकाबलों में जीत दिला चुकी है और इनके पास बीच के ओवरों में विकेट लेने की काबिलियत मौजूद है, जो इस समय पर भारत की सबसे बड़ी कमजोरी बनता जा रहा है। ऐसे में फैंस फिर से कुलदीप यादव और यूजी चहल को एक साथ ब्लू जर्सी में खेलते हुए नजर आ सकते हैं और इस प्लेइंग इलेवन के साथ भारतीय टीम काफी ज्यादा बैलेंस दिखती है, जहां बल्लेबाजी से लेकर गेंदबाजी दोनों में ही टीम के पास गहराई और मजबूती दिखाई देती है। पर दोस्तों, ये तो रही हमारी टीम। आपके हिसाब से वेस्टइंडीज के खिलाफ पहले वनडे मुकाबले में भारत को किन ग्यारह खिलाड़ियों के साथ मैदान पर उतरना चाहिए? अपने जवाब हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और क्रिकेट से जुड़े ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे YouTube channel cricket in India को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें।